रेफरेंस दिखाया था, कुरान से शायद, उसमें लिखा हुआ है कि अल्ला ने जिसको हिदायत देनी थी, उसको हिदायत दी है, याकि जितने लोग बचे उनका क्या होगा जैद भाई, जैसे अल्ला आप जब खुदी बता रहे हैं कि जिनको हिदायत देनी है वो हम चुन र देखूंगे, कुरान में कई सारी आयते हैं, अल्ला ने सुरा 13, 27 सुरे राद में फरमाया, कि यहदी इलैही मन अनाब, अल्ला उसे हिदायत देता है, जो अल्ला की तरफ पलटता है, अब किसे हिदायत देता है, ऐसा नहीं कि रैंडम रस्ते चलते किसी भी इनसान को हिदा अब किसे हिदायत मिल गई, अरे मुझे गुमराही मिल गया, ऐसा नहीं, वो हिदायत और गुमराही जो है, कुछ चीजों पर बेस्ट है, अगर आप सुरह लैल पड़े, वामा मन खाफा, जो फामा मन आता, वत्तका, वस्दका बिलहुसना, जो आता, जो देता है, खर्च क करता है उसको कन्फरम करता है तो आला तना फर्माए फसनु यस्रहूलि यस्रा हम उसके लिए जो भलाई का रास्ता है उसके ले आसान कर देंगे वामामन जो जो बक्हिला जो कंजुसी करें यहां वस्तगना अपने आपको बहुत बड़ा समझें और कदबाब बिलहुसना सचाई का इंकार करे हम उसके लिए बदबक्ती का रास्ता असान कर देंगे तो अब यहां कैसा है कि हिदायत और गुमराही जो है इसलाम कहता है कि उपर वाले के हाथ में हमारे हाथ में नहीं है हाँ हमारे एक्षिन्स पे बेस्ट है अब इसके इंदर कोई यह भी सोच सकता है क्यों मालूं है को सचता है कोई शक्स बहुत बुरा है बुरे-बुरे काम किया है लょकिन एक दिन ऐसा 하या जब उसके दिल में अहसास जा गया जब उसे ऐसास हुआ मैं गलत कर रहा हूं मुझे रास्ते पर नहीं चलना चाहिए अब वो अभी तक गुमराही के लायक था लेकिन इस पॉइंट पर आकर वो हिदायت के लायक बन गया उसे खुद भी नहीं मालू पड़ा कि वो कब हिदायत के लायक हो गया अल्ला को पता चल गया अल्ला को हर चीज़ पहले से पता है कि ये इस पॉइंट पे हिदायत के लायक हो जाएगा और अल्ला ताला ने उसको हिदायत दी क्योंकि वो ऐसा हो गया वो टाइम पर उसी तरह कोई आपसिट ऐसा भी हो सकता है जो फकर कर रहा है गमांड कर रहा है गुरूर कर रहा है और अपने आपको बोल रहा है मैं गाइड़ हूँ अब एक टाइम है जो अल्ला को पता है अब ये टाइम पर ये जो उसका गुरूर है ना ये गुमराही की वज़ा है उसकी और यहां पे आके वो गुम्रा होने वाला है सही रास्ते पे चलते चलते ये पॉंट पे आकर वो गुम्रा हो जाएगा उसके दमाग में वो अरेगन्स हो जाएगा अब बात यह है कि हिदायत और गुम्राही है ना हमारे हाथ में इसलिए नहीं है क्योंकि हम imperfect है हमाई अंदर कम्या है हमें मालूम ही नहीं पढ़ता है कि कौन हिदायत के लाइक है कौन गुमराही के लाइक है लेकिन अल्ला इंसाफ करता है किसी पर जर्रा बराबर भी जल्म नहीं करता है सुराफोस 40 कुरान में दिया है किसी के साथ गलत नहीं करेगा तो वो हिदायत और गुमराही देगा, जो हिदायत के लाइक है उन्हें हिदायत देगा, जो गुमराही के लाइक है उन्हें गुमराही देगा, अब आप अगर अबजेक्शन लेना चाहते हो, तो यह इसलाम के अंदर जो बेसे हिदायत की, आप वो बेसे का बोल सकते हो, कि ह हिदायत देता है गुम्राही देता है इसके अंदर क्लियर है कि उसी के हाथ में है आप इस बारे में कुछ बुलना चाहते हैं जी वाई जैसे अगर एक नॉन मुस्लिम है गैर मुस्लिम है उसे सब चीज पता चल गया कि क्या है इसलाम और इसलाम के सारे जो भी अकीदे हैं वो पता लग गया उसको उसके बाद भी जैसे उसकी देथ आने से पहले वो मुस्लिम ना बन सका किसी कारण मतलब एक्सप्ट ना कर पाया अपने डिलीजिन चो नहीं पता है इसलाम के बारों में बिल्कुल भी उनका जज्ज्मेंट आप खुद करेंगे ऑन दे डे ऑफ जज्ज्मेंट ठीक है पर जिनको जैसे इसलाम के पता चल गया और पता रह के भी उन्होंने कबूल नहीं कर पाया अपनी जिंदगी में तो उन्हें जहन्नम में हो सकता है मीडिया में सुना हो एक ऐसा मख़भ जो आतंगवाद सिखाता है सुनते हैं औरतों को दबाना जल्म करना सिखाता है रियल इसलाम उन्होंने नहीं सुना गलत बाते सुनी इसलाम के बारे में रियल इसलाम पता नहीं चला उसका फैसला अल्ला करेंगे लेकिन जि मिले तो जुटलाएगा कोई न, قיामत के दिन जहन्नम के दरोजे पर जहन्नम के दारोगा कहेंगे, अलम यातिकूम नदीर, क्या तुम्हारे पास डराने वाले नहीं आए, तो वो कहेंगे, कालू बला गप्ट जाना नदीर, कहेंगे हाँ हमाई पास धराने वाले आए फक्दबना हमने उनको जुटला दिया हमने उनको जुटला दिया मैं आपको इसकी आयत बता हूँ तो ये बात है कि एक चीज़ वाज़ हो जाए जैसे गुरान के अंदर क्या है मिमबाद इमाद तबयना लहुल हुदा हक वाज़ होने के बाद भी कोई इनकार करता है उसकी बात है अब जो आपका में सवाल जहां से स्टार्ट हुआ वो ये है कि कोई शख्स को अगर मरने से पहले मालूम पड़ता है सारे पैगमबर को भीजा लास्ट मेसींजर मूहमस रसमओ बीजा जो सच्चे पैगाम को लेकर रहा है किसी को अगर पैगाम सच्चा सही समझ में आ गया फिर भी उसने इनकार किया उसको यह नहीं कहा गया था कि उसको पहाड पर जाकर जंगल में चले जाना है सब चीज छोड़ देना है जहां है वही रहे बस वो दिल में सची बात कुबूल कर ले सची बात को जान कर इंकार ना करे रिजेक्ट ना करे वो कर सकता था असानी से ये चीज पॉसिबल थी उसके लिए कम से कम दिल में एकसप कर लेता और जुबान से कह देता असको कोई डेकलरेशन भी करने की जूरूत नहीं उसके उपर वाले के बीच की बात है किसी और की इंसान की बात नहीं यहां पर बात है अगर वो कर लेता और वो नहीं किया उसने उसने सही बात जाना और इंकार किया और इंकार करने में वज़ा क्या होती है पैसा किसी की वज़ा होती है किसी के नाम, शोहरत, इज़त, ताकत यही चीज़े होती है अब वो उपर वाले को खुश करना उसने इंपॉर्टन्स उसको नहीं दी तो फिर क्या उसको सजा नहीं मिलनी चीए कि जिसने तुमें सब चीज़ दी, पालन हारे तुमारा मा की कोक में थे, आने से पहले से लेकर जमीन पे सारे इंतजामाद, सारी चीज़ जो किसने किया उसकी रियाल्टी को जान करके तुमने उसके बार उसको इंकार किया तो ये तो बहुत गलत बात है तो ये चीज़ का की सजा है और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि इम्तिहान चोटा होता है रिजल बहुत बड़ा होता है जिन्दगी भर चांस मिला लेकिन उसने इंकार किया तो बचने का फिर बाद में कोई रास्ता नहीं है इसलिए किसी को समझने के बाद इंकार नहीं करना जिसको मेसेज नहीं मिला तो आपने सही सुना है वो हदीस मैं कई बार बता चुका हूं तो फिर नहीं बता रहा हूं या आज के चार किसम के लोग अल्ला से आर्ग्यू करेंगे और फिर अल्ला उनका फिर से एक इम्तिहान लेगा और उनमें से जो लोग पास होंगे वो ज के इंट्रेस्त नहीं होता है सिर्फ स्वार्त में इंट्रेस्ट होता है तो वह वैसा ही काम बहुतर भी करेंगे और जो लोगों को अल्ट उम्मित करता हूं आपको जवाब मिलाौगा झाल